हेलो माइ डियर फ्रेंड्स वेलकम टू फाइब मिनिट किचिन विश्ट रथा आज मैं आपके लिए बहुत ही पॉपूलर इंडियन स्ट्रीट फूड लेकर आई हूँ जिसे आप अपनी कीटो डाइट के दौरान जरूर मिस कर रहे होंगे वेजी टेवल पनीर फ्रेंकी इसे मैंने कीटो फ्रेंडली इंगेडियन्स के साथ बनाया है जो की हेल्दी होने के साथ साथ बहुत टेस्टी भी है ऐसे और भी इंटरस्टिंग रेसिपी सबसे पहले जानने के लिए कीटो फ्रेंकी को मैंने 5 इजी स्टेप में बनाया है स्टेप 1 में हम फ्लेक्स मील से डो तैयार कर लेंगे इसके लिए एक पैन में पानी को बॉयल कर लेंगे और उसमें 1 टीज़्पून सॉल्ट, 1 कप गोल्डन फ्लेक्स मील और 1 tablespoon psyllium husk को add कर देंगे इन सब को spatula से stir करेंगे और gas की flame को low कर देंगे continuous stir करने से flex meal पानी को अच्छे से absorb कर लेता है और हमारा dough थिक होने लगता है ध्यान रहे कि आप dough बनाने के लिए boil water ही use करें क्योंकि cold या liquid warm water यूज करने से dough hard बनता है और जिससे keto wrap रोल नहीं होते हैं अब हम gas flame को बंद करके dough को ठंडा होने के लिए रख देंगे step 2 में हम avocado चटनी तयार करेंगे इसके लिए मैंने एक ripe avocado को पील करके cut कर लिया है अब इसमें chopped coriander leaves 1 teaspoon black pepper salt as per taste और 1 teaspoon lemon juice add करके इन सब को अच्छे से mash कर देंगे avocado चटनी keto wrap में creamy texture add करती है और साथ ही इन्हें और भी tasty बना देती है step 3 में हम फ्रेंकी के लिए रोटी तयार कर लेंगे पहले तयार किया हुआ अवडो थंडा हो गया है अब हम इसको एक flat surface पर रखकर बूत लेंगे और 4 equal sizes में cut कर लेंगे अब इनकी balls बना लेंगे और एक एक करके इन्हें बेलेंगे इसके लिए एक flat surface पर parchment paper विच्छा देंगे और balls को हलके हातों से evenly प्रेस करेंगे और इसके उपर एक और parchment paper रखकर बेलन से रोल करेंगे parchment paper से ball आसानी से रोल हो जाती है और बेलन पर चिपकती भी नहीं है रोटी रोल हो गई है अब इसके उपर का parchment paper निकाल देंगे और keto रोटी को round shape देने के लिए एक lid से cut कर लेंगे और extra dough निकाल लेंगे अब पैन को घी से grease करेंगे और इस पर रोटी को रख देंगे और medium flame curry करीब एक मिनिट तक सिखने देंगे अब इसको पलट कर दूसरी side भी सेखेंगे और एक plate में निकाल लेंगे अब हम 4th step में फ्रेंकी के लिए filling तयार करेंगे इसके लिए गरम पैन में 2 tablespoon olive oil लेंगे इसमें 1 teaspoon cumin seeds और 1 finely chopped green chili डालेंगे अब इसमें onion add करेंगे मैंने यहाँ पर half cup chopped onion को mixer jar में पीस लिया है इसको dark brown होने तक saute करेंगे half cup पिसा हुआ टमाटर add करेंगे और करीब एक मिनिट तक saute करेंगे अब इसमें मसाले add कर देंगे half teaspoon turmeric powder, 1 teaspoon coriander powder, half teaspoon red chili powder, salt as per your taste अब इन सबको अच्छे से mix करेंगे half cup green pepper add करेंगे जिसको मैंने chop कर लिया है इसे भी मसालों के साथ अच्छे से mix करेंगे और करीब एक मिनिट तक पकने देंगे अब हम 75 grams homemade paneer लेंगे जिसको मैंने cubes में cut करके shallow fry कर लिया है roasted paneer keto frankie को और भी अच्छा flavor देगी घर में आसान तरीके से paneer बनाने की recipe की link नीचे description में दी हुई है लास्ट में 1 fourth cup heavy whipping cream add करके mix करेंगे लीजे veggies और paneer से मिलकर बनी हुई tasty filling तैयार है अब last step में keto frankie roll तैयार करेंगे इसके लिए रोटी के उपर तैयार की हुई avocado चटनी evenly spread करेंगे और एक side में बारीक लंबी कटी हुई cabbage रखेंगे और उसके उपर तैयार की हुई पनीर की filling को भी रख देंगे और कुछ spring onions को sprinkle करेंगे इसके बाद आराम से रोटी को रोल कर देंगे माउट वाटरिंग keto frank की रोल तैयार है यह एक बहुत अच्छी low carb रेसिपी है जिसे आप अपने keto life style में lunch, dinner या फर snacks में ले सकते हैं अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो जल्दी से करें और every week new recipe सबसे पहले जानने के लिए bell icon को प्रेस करना ना भूले और यह recipe आपको कैसी लगी comment section में जरूर बताएं thanks for watching